सोशल मीडिया पर महिला मुस्लिम ट्रेंड कर रहा है। मामला गुजरात के vadodara का है, जहां एक मुस्लिम महिला का विरोध देखा गया। vadodara में धार्मिक नफरत को लेकर एक नया मामला सामने आया है। यहां एक मुस्लिम महिला को आवास योजना के तहत मकान मिला तो सोसाइटी के लोगों ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया। इंडियन एक्सप्रेस में छपी खबर के मुताबिक 44 साल की महिला को हरनी में वीएमसी यानी कि vadodara नगर निगम के नियम आय समूह आवास परिसर में यह मकान मिला है। महिला के रहने से यहाँ के 33 निवासियों ने आपत्ति जताई है। उन्होंने मुख्यमंत्री को पत्र भी लिखा। आखिर क्या है ये पूरा मामला, इस वीडियो में विस्तार से आपको बताएंगे। Ministry of skill development and entrepreneurship यानी उद्यमिता एवं कौशल विकास मंत्रालय की एक शाखा में यह कार्यरत मुस्लिम महिला को 2017 में यह मकान मिला था। उन्होंने बताया कि 2020 में यहाँ के लोगों ने उनके आवंटन को रद्द करने के लिए विरोध किया था। सोसाइटी वालों ने मुख्यमंत्री को पत्र भी लिखा, जिसकी जांच भी शुरू हो गई और बाद में पुलिस ने शिकायत बंद कर दी। अब एक बार फिर यहाँ के निवासियों ने 10 जून को प्रदर्शन कर उनके आवंटन का विरोध किया। लोगों ने अपनी शिकायत में कहा कि हिंदू बहुल सोसाइटी में मुस्लिम को घर देना सही नहीं है। यहाँ आसपास कोई मुस्लिम नहीं है। एक मुस्लिम के होने से कानून व्यवस्था के लिए संकट पैदा हो सकता है। अधिकारियों का कहना है कि वह महिला सोसाइटी में एकमात्र मुस्लिम है। मौजूदा समय में महिला अपने माता-पिता और बेटे के साथ vadodara में दूसरी जगह रहती है। मुस्लिम महिला ने कहा कि मैं vadodara के एक मिले-जुले इलाके में पली बड़ी हूँ। मैं हमेशा चाहती थी कि मेरा बेटा एक बेहतर इलाके में बड़ा हो, लेकिन मेरे सपने टूट गए क्योंकि लगभग 6 साल हो गए और मेरे सामने जो विरोध है इसका कोई समाधान नहीं है। मेरा बेटा अब कक्षा 12 में है और यह उम्र ये समझने के लिए काफी होता है कि ये एसबी क्या हो रहा है। ये भेदभाव उसे मानसिक तौर से प्रभावित करेगा। खबर के तुल पकड़ते ही मामले की राजनीति भी गर्मा गई। कांग्रेस नेता सुप्रिया श्रीनेत ने कहा कि 461 फ्लैट में से एक फ्लैट मुस्लिम महिला को देने पर बवाल हो रहा है। वो महिला एक सरकारी कर्मचारी है। विरोध प्रदर्शन करने वाले गलीच ही नहीं, ढोंगी है। हिंदू तो कतई नहीं है। यह नफरती चिंटू मेरे धर्म के नाम पर धब्बा है।